प्यारे साथियों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से क्लास 10th के बच्चों के लिए गृह विज्ञान का 2024 का लेटेस्ट मॉडल पेपर लेकर के आ चुके हैं। और बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को इस पूरे वायरल मॉडल पेपर का A to Z solution provide करने वाला हूं। साथ ही दोस्तों, मैं आप सभी को यही बताने वाला हूं कि बोर्ड परीक्षा 2024 में गृह विज्ञान की कॉपी कैसे लिखना है, साथ में बोर्ड कॉपी भरने का सही तरीका क्या होता है और बोर्ड के पेपर में आप पंचानवे परसेंट मार्क्स कैसे अचीव कर सकते हैं, वो मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं। और ये वीडियो देखने के बाद आप सभी का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और गारंटी के साथ आप बोर्ड के पेपर में पंचानवे परसेंट पाने का सपना साकार कर सकते हो। उससे पहले वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को ओएमआर आंसर शीट भरना भी सिखाऊंगा, साथ में बोर्ड कॉपियां भरने का तरीका भी बताऊंगा और बोर्ड के पेपर में किस तरीके के साथ गृह विज्ञान की कॉपी लिखोगे वही मैं इस वीडियो के माध्यम से लाइव डेमो के साथ दिखाने वाला हूं, समझाने वाला हूं। इसलिए आप सभी संबल रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को मिस मत करना, शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देख लेना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नए हो सब्सक्राइब पक्का कर देना, ठीक है। आइए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको समझा दे रहा हूं कि अब की बार 2024 बोर्ड के द्वारा जारी किया गया लेटेस्ट मॉडल पेपर है और बिल्कुल ऐसा ही पेपर आप सभी को मिलने, मिलने वाला है, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे देखो समय 3 घंटा 15 मिनट का होता है, जो कि 15 मिनट में आपको पूरे के पूरे पेपर पढ़ना है और पढ़ करके हल करना है। और यहाँ पे 70 नंबर का पूर्णांक रहने वाला है, ठीक है। ये क्लास 10th के बच्चों के लिए home science का वायरल मॉडल पेपर बताने जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे कुछ आप सभी के सामने एक सामान्य निर्देश भी दिया रहता है कि सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य होता है। यह पेपर दो खंड, खंड अ और खंड ब में डिवाइड किया जाएगा और खंड अ में 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे जिनको ओएमआर आंसर शीट में भरना होगा, ठीक है। और इसी प्रकार का ओएमआर आप सभी को एग्जाम हॉल में दिया जाएगा, ठीक है। इसको मैं स्टेप बाय स्टेप भर के भी दिखाऊंगा, आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहना, ठीक है। बहुत ही आप सभी को हेल्पफुल होने वाला है, ठीक है। आगे समझते हैं कि ओएमआर को भरने के लिए आप सभी के पास ब्लू या ब्लैक पेन होना चाहिए और ओएमआर को फिलअप करते समय आप सभी को ध्यान होना चाहिए कि किसी प्रकार का काटा पीटी नहीं करना है, इरेजर का इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं व्हाइटनर का इस्तेमाल करना है, ठीक है। इन बातों को ध्यान में रखना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका नंबर बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है। और कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का है उसके सामने दे दिया गया है। और खंड ब जो होगा आप सभी का 50 नंबर का होने वाला है, ठीक है, जो कि वर्णनात्मक है, ठीक है, उसको हल करना है और बोर्ड की कॉपियां में लिखना है। तो सबसे पहले देखो, बोला जाता है कि जैसे आप यहाँ पे दिखोगे वैसे ही दुनिया आपको जज करेगी, ठीक है। एक इंग्लिश में कहावत भी है कि first impression is the last impression. देखो, दुनिया के सामने तुम पहली बार जाकर के 5 मिनट में जो इंट्रो देते हो ना, वही आपको छवि बना देता है पूरी जीवन जीवन भर के लिए, ठीक है। तो जो आपका लिखावट होता है, लिखने का जो ढंग होता है, शुरुआती में आपको पांच मिनट का इंप्रेशन बनाना है, उसके बाद एग्जामिनर आपका जज कर लेगा कि इसको फेल करना है कि पास करना है कि पंचानवे परसेंट देना है, वो जज कर लेगा, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है। तो ये स्टेप बाय स्टेप वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले हमारा स्टेप यही है कि ओएमआर आंसर शीट कैसे भरेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों ध्यान में रखिएगा कि अपने एडमिट कार्ड से मैच करा करके सारा डिटेल्स भरना है, अपने मन से नहीं भरना है। ऐसा नहीं कि आपका घर का नाम रंजन है और कोई आपको गोलू बुला रहा है, ठीक है, तो आपको गोलू नहीं लिखना है, अपने एडमिट कार्ड से मैच करवा करके यहाँ पे लिखना है अपना नाम वगैरह या विद्यालय का नाम, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे जनपद का नाम लिखना है, जनपद का कोड लिखना है, विद्यालय का नाम लिखना है, ठीक है, आपका कौन से स्कूल में पढ़ा हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे विद्यालय कोड भी दिया रहेगा, कोड भर देना है। अंत में आपको यहाँ पे गृह विज्ञान का नाम लिखना है, ठीक है, जिससे यहाँ पे विषय का नाम क्या हो जाएगा, home science, यानी कि गृह विज्ञान यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। आपको आराम से लिखना है बढ़िया से, ठीक है। अपना यहाँ पे नाम लिखना है, परीक्षार्थी का नाम, किस डेट को पेपर है, यहाँ पे अपने डेट के पेपर का यहाँ पे दिनांक डाल देना। फिर यहाँ पे अपना रोल नंबर डालना और रोल नंबर डालने के बाद, ठीक है, उसके सामने अगर यहाँ पे दो भर दिया ना, दो, तो दो वाला इसको काला करना है ब्लैक पेन से, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पे विषय कोड भरना है, एग्जामिनर भरना है, ठीक है, कौन सा परीक्षा हो रहा है, आप लोग वहाँ वार्षिक परीक्षा देने जाओगे तो वार्षिक काला कर देना है। कक्षा किस कक्षा में पढ़ रहे हो तो Class 10th में पढ़ रहे हो तो Class 10th को यहाँ पे काला करना है। साथ में यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर को भी काला, काला करना है, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर सबसे पहले पूरा भरना है, उसके बाद यहाँ पे काला करना है। इतना चीज करने के बाद एक चीज आपको नहीं भर भूलना है, यहाँ पे अपना सिग्नेचर, अपने यहाँ पे नाम लिख देना है, यहाँ पे फिर कक्ष निरीक्षक का साइन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इस पूरे ओएमआर को भरना स्टार्ट करना है, ठीक है। इतना चीज हो गया। इतना चीज करने के बाद अब यहाँ पे देखो, बहुत सारे बच्चे बोर्ड के पेपर में पहली बार पेपर देने जाते हैं और कहीं ना कहीं वो गलतियां कर बैठते हैं। गलती क्या करते हैं, यहाँ पे देखो, परीक्षार्थी का अनुक्रमांक अंकों में लिखा है ना, तो क्या करते हैं, यहाँ पे तीन लाख दस हजार ऐसे ऐसे भरने लगते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं भरना है, अंक में भरना है, ठीक है। तो three three one zero five five zero जो भी आपका माने रोल नंबर है, अपने एडमिट कार्ड से मैच करवा करके यहाँ पे भर देना है और इसी को अंक में लिख देना है, ठीक है, शब्द में कि तीन तीन एक शून्य पाँच पाँच शून्य, इस प्रकार का, माने इसी टाइप का आपको लिखना है, ये नहीं लिखना है, ठीक है, इसी तरीके से लिखना है। विषय यहाँ पे गृह विज्ञान हो जाएगा। प्रश्न पत्र में केवल भर देना और यहाँ पे जो भी आपका कोड रहेगा अपने पेपर के साथ मिला करके यहाँ पे लिखना। और पेपर आपका किस दिन को पढ़ रहा है दिन लिख देना, उसका डेट लिख देना, कौन सा पाली में पढ़ा है पाली का नाम लिख देना और यहाँ पे सेंटर का नाम लिख देना, जिससे मैंने अपने सेंटर का नाम लिखा हुआ है रेवती इंटर कॉलेज रेवती बलिया, ठीक है। और अंत में आपको यहाँ पे रूम जो भी आपके एग्जामिनर होगा वो साइन कर देगा और यही आपकी कॉपी बोर्ड में चली जाती है, ठीक है। तो ये तो हो गया सारा का सारा प्रोसेस मैंने बता दिया। अब आइए समझते हैं कि इस पूरे पेपर का सोल्यूशन भी बताएंगे, ठीक है, इस पूरे पेपर का सोल्यूशन बताएंगे, ठीक है। और यहाँ पे बोर्ड में कॉपियां कैसे लिखना है और कॉपियां लिखते समय सावधानियां क्या क्या होनी चाहिए वो भी मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो वीडियो आज का थोड़ा सा लंबा बनेगा लेकिन धमाकेदार बनने वाला है, ठीक है। तो धमाकेदार बढ़िया तरीके से बने रहना है, ठीक है।
आइए सबसे पहले हम यहाँ पे खंड अ के साथ स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे हम निर्देश दिया गया है कि प्रश्न संख्या एक से लेकर के बीस तक बहुविकल्पी है। निम्नलिखित प्रश्नों के प्रत्येक के चार चार वैकल्पिक उत्तर दिए गए हैं, उनमें से सही विकल्प चुनकर क्रमवार उत्तर पत्रक में अंकित करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पहला हमारा क्वेश्चन है कि निम्न में से सुरक्षित चेक काट बताइए, सुरक्षित चेक किसको माना जाता है? वाहक चेक, क्रॉस चेक, दोनों या कोई नहीं। तो सबसे सेफ चेक माना जाता है क्रॉस चेक को, ठीक है। तो क्रॉस चेक यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन का सेकंड ऑप्शन सत्य है, ठीक है। तो सेकंड यहाँ पे पहला क्वेश्चन सेकंड ऑप्शन, इसको क्या करना है, ब्लैक पेन से भरना है, ठीक है। ब्लैक पेन से मैं यहाँ पे डेमो के लिए इसके स्केल से भर रहा हूँ, ठीक है। क्या करना है, ब्लैक पेन से यहाँ पे भर देना है, ठीक है। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि रोगी को ले जाने के लिए प्रयोग करना चाहिए चारपाई, डोली, कुर्सी, स्ट्रेचर। तो रोगी को जब अस्पताल में जाता है रोगी ना, तो उसको एक कमरे से दूसरे कमरे में या कहीं और ले जाने के लिए उसको स्ट्रेचर स्ट्रेचर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चौथा ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, स्ट्रेचर बोलते हैं, ठीक है। तो रोगी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए हम स्ट्रेचर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं कि अशुद्ध जल से होने वाला रोग का नाम बताइए, पोलियो, पेचिस, हैजा या सभी। तो अशुद्ध जल से फैलने वाला रोग का नाम है हैजा, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा को यहाँ पे अपने ओएमआर शीट में ब्लैक करना है, ठीक है, या ब्लू करना है। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि वॉशिंग मशीन से बचत होती है समय की, श्रम की, सर्फ की या सभी की। तो वॉशिंग मशीन से सभी प्रकार की बचत हो सकती है, क्योंकि समय भी कम लगेगा, आपको मेहनत भी कम करना पड़ेगा और यहाँ पे सर्फ भी, जो भी डिटर्जेंट पाउडर होता है उसकी भी हमें बचत हो जाती है, यानी कि सभी की यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि ठंडे स्पंज में क्या प्रयोग करना चाहिए, बर्फ का पानी या बर्फ या ताजा पानी या घुली हुई बर्फ का पानी। तो ठंडे स्पंज में हम बर्फ का पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा पहला इसका राइट आंसर हो सकता है, ठीक है, हो जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं, वाटर फिल्टर में कोष्ठ होते हैं एक, दो, तीन या चार। तो वाटर फिल्टर में बहुत सारे प्रकार के कोष्ठक बने होते हैं, यहाँ पे चार यहाँ पे मार सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया बच्चा कि मोती झरा का संप्राप्ति काल होता है, माने मोती झरा किस, कितने से कितने दिन तक होता है उसका दिन बताना है। सात से लेकर के इक्कीस दिन, दो से लेकर के तीन दिन या चार से लेकर के छह दिन या कोई नहीं। तो सात से लेकर के छह दिन तक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, पहला ही ऑप्शन सत्य हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया कि रुधिर की शुद्धि किस अंग में होती है, पाचन अंग में, फुफ्फुस में, हृदय में या त्वचा में। तो रुधिर की शुद्धि होती है फुफ्फुस में, ठीक है, सेकंड ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया, ये क्वेश्चन कई बार बोर्ड के पेपर में आ चुका है कि भोपाल दुर्घटना किसका एग्जाम्पल है, वायु प्रदूषण का या जन प्रदूषण का या ध्वनि प्रदूषण का या रे, रेडियोधर्मी प्रदूषण का। तो ये हो जाएगा दोस्तों वायु प्रदूषण का। उसमें हुआ क्या था कि जो भी विषैली गैसेस थी वो हवा में फैल गई थी और बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया कि आठ से लेकर के चौदह वर्ष की आयु में नाड़ी की स्पीड कितनी होती है, तो होती है अस्सी से लेकर के नब्बे तक हम टिक करेंगे, ठीक है, अस्सी से लेकर के नब्बे तक, ठीक है, सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा।
चलिए आगे देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया कि तलने की विधि है गहरी, उथली, शुष्क या तीनों। तो तलने की विधि अगर हम मानेंगे तो गहरी विधि यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है, गहरी विधि हो जाएगी, ठीक है। इस प्रकार का हमारा क्वेश्चन सत्य होगा। अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया कि प्याज की पुलटिस किस पर बांधनी चाहिए, मोच पर, चोट पर या फोड़े पर या सभी पर। तो प्याज की जो पुलटिस बनाई जाती है दोस्तों वो मोच पर बनाई जाती है, ठीक है, नहीं सॉरी यहाँ पे फोड़े पर बांधी जाती है, ठीक है। तीसरा यहाँ पे ऑप्शन सत्य हो जाएगा, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है, कई बार आ चुका है, कई बार हमने बता भी रखा है, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया कि प्राकृतिक असंतुलन में, प्राकृतिक असंतुलन से कौन सी आपदा आती है, सूखा पड़ना, बाढ़ आना या भूमि का बंजर हो जाना या सभी। तो प्राकृतिक असंतुलन में तीनों प्रकार का एग्जाम्पल आएगा, सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन पूछा गया है कि सूती तंतु प्राप्त होता है रसायनों से, पशुओं से या वनस्पतियों से या कोई नहीं। तो सूती तंतु हमारा किससे प्राप्त होगा, ये वनस्पति से प्राप्त होगा, ठीक है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलो अगला हमारा क्वेश्चन है कि क्षय रोग के रोगी के भोजन में किसकी मात्रा सबसे अधिक होनी चाहिए, तो प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होनी चाहिए, किसकी, प्रोटीन की। अगला हमारा क्वेश्चन है कि आदर्श बजट माना जाता है असंतुलित या संतुलित या घाटे का या बचत। तो आदर्श बजट सब किसको माना जाता है, तो बचत का बजट को, ठीक है, बचत जो हम सेविंग बचत बचत कराए, ठीक है, इस प्रकार का। अगला हमारा क्वेश्चन है कि चेचक रोग फैलता है किसके द्वारा फैलता है बताओ, जल के द्वारा, रक्त के द्वारा, भो, भोजन के द्वारा या वायु के द्वारा। तो चेचक रोग फैलता है जल के द्वारा, अशुद्ध जल के वजह से चेचक रोग हो जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि भोजन कक्ष की देसी शैली में खाते समय खाना रखने के लिए कक्ष में होना चाहिए कुर्सी, मेज, छोटी चौकी या पाटा। तो आप लोग देखे होंगे जो भी हम देसी शैली में या देहात वगैरह में जो हम किचन बनाते हैं तो वो भोजन को रखने के लिए एक पटरी ढलवा देते हैं, पटनी जिसको बोलते हैं, रैक जिसको बोला जाता है, ठीक है, उसी को पाटा बोला जा रहा है, ठीक है, तो रैक इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि शरीर की बाह्य सतह पर पाए जाने वाले कंकाल को कहते हैं, बाह्य कंकाल, अंतः कंकाल, अस्थि कंकाल या सभी। तो बाह्य कंकाल को हम क्या बोलते हैं, बाह्य बोलेंगे, ठीक है, बाहरी सतह को बाह्य बोलेंगे। श्वास गति व नाड़ी गति में संबंध क्या होता है, तो वन रेशियो फोर का हो जाएगा, क्योंकि श्वास एक एक मिनट में इंसान जो सांस लेने का प्रोसेस होता है सोलह से सत्रह बार लेता है, ठीक है, लेकिन वहीं अगर धड़कन की बात करेंगे तो सत्तर से बहत्तर बार धड़कता है, तो सत्रह चौका अड़सठ में आ जाएगा, यानी कि वन रेशियो फोर इसका लगभग आंसर होगा, ठीक है, अप्रॉक्स में वन रेशियो फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब दोस्तों हम आप सभी को ले चलते हैं आप सभी को खंड ब के तरफ, ठीक है, जो कि बोर्ड में आप सभी को बताना है और किस तरीके के साथ आप सभी को खंड ब का आंसर देना है और किस तरीके के साथ बोर्ड में कॉपियां लिखना है, उसके तरफ मैं आप सभी को टारगेट कर रहा हूं। और यहाँ पे देखिए जितना मैं पॉइंट बता रहा हूँ सभी पॉइंट को नोटिस करना, क्योंकि इसी प्रकार के जो छात्र होते हैं वो बोर्ड में टॉपर कर, टॉप करते हैं, ठीक है, टॉपर बनते हैं।
तो यहाँ पे देखिए, जो सबसे खंड ब का जो सबसे पहला क्वेश्चन है अति लघुत्तरीय है। इसमें करना क्या है, सबसे पहले निर्देश को पढ़िएगा कि प्रश्न संख्या 21 से लेकर के 26 तक अति लघुत्तरीय है और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर अधिकतम 25 शब्द के अंतर्गत देना है। ठीक है, 21 से लेकर के 26 तक के क्वेश्चन है और प्रत्येक क्वेश्चन को 25 से 25 शब्द में देना है। और सबसे हमारा पहला क्वेश्चन है कि पारिवारिक बजट किसे कहते हैं, इसके बारे में बताना है। इसको कैसे हल करेंगे, सबसे पहले ध्यान से सुनिए। सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे खंड ब अति लघुत्तरीय प्रश्न का हेडिंग लगाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या 21। ठीक है, इसमें लिखेंगे पारिवारिक बजट पारिवारिक आय को व्यवस्थित रूप से व्यय करने का एक तरीका होता है जिससे परिवार के सदस्यों के सुख व कल्याण में वृद्धि हो सके, उसी को हम पारिवारिक बजट बोलते हैं। ठीक है, पारिवारिक बजट बोलेंगे। इस प्रकार को आपको सटीक आंसर देना है। दो चार शब्द इधर उधर रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन अगर राइटिंग सही रहेगी, लिखने का तरीका सही रहेगा तो आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है, नंबर कटने वाला नहीं है, समझ आ गया ना, इस प्रकार का। चलिए अब अगला हमारा क्वेश्चन ये पूछा गया है कि ओजोन परत का क्या महत्व है, यानी कि हमारी जिंदगी में ओजोन परत का क्या महत्व है उसके बारे में बताना है। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या 22। इसमें लिखेंगे कि ओजोन परत पृथ्वी को सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से बचाता है, यानी कि जो भी सूर्य की किरणें, जो भी सूर्य की किरणों में जो शामिल होती है अल्ट्रावायलेट रेज उसको बोला जाता है, पराबैंगनी किरण बोल, बोली जाती है। अगर वो डायरेक्ट धरती पर आएगा ना दोस्तों तो हम लोग जीवन हमारा नहीं, संभव नहीं हो पाएगा, हम मर जाएंगे। ठीक है, हमें कुछ ना कुछ रोग हो जाएगा। ठीक है, तो ओजोन परत पर पृथ्वी, ओजोन परत पृथ्वी को सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमें बचाता है, सेव करता है। और साथ में ओजोन परत समताप मंडल के ऊपरी क्षेत्र में पाई जाती है, जहां यह सूर्य की हानिकारक पराबैंगनी किरणों के पृथ्वी की रक्षा करती है। ठीक है, इस प्रकार हम अपने सटीक आंसर के साथ लिखेंगे। ठीक है, अब आइए अगला हमारा क्वेश्चन ये पूछा गया है 23 नंबर कि कपड़ा काटने से पहले माप लेना क्यों आवश्यक है, क्यों जरूरी है। यानी कि हम कोई भी कपड़ा अगर बनाएंगे तो हम उसका माप लेना क्यों जरूरी माना जाता है, इसके बारे में आपको लिखना है। ठीक है, 25 शब्द में लिखना है। तो कपड़ा काटने से पहले माप लेना इसलिए आवश्यक होता है क्योंकि माप लेने के बाद यह संभव हो पाता है। ठीक है, माप लेने के बाद यह संभव हो पाता है कि वस्त्र बनाने के लिए कितना कपड़ा पर्याप्त रहेगा, साथ ही कपड़ा व्यर्थ नहीं जाता है और ठीक माप लेने से वस्त्र उपयुक्त फिटिंग से बनते हैं। ठीक है, यानी कि माप लेने से बहुत सारे फायदे हो जाते हैं, कपड़ा कटिंग बेकार नहीं होगा। ठीक है, और इंसान के फिटिंग के बराबर कपड़ा बनता है। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है। अब अगला हमारा क्वेश्चन ये पूछा गया है कि भोजन पकाने के उद्देश्य बताइए, यानी कि हम भोजन क्यों पकाते हैं। ठीक है, भोजन पकाने का हमारा टारगेट क्या होता है, हम क्यों भी भोजन बिना पकाए नहीं खाते हैं, इसका उद्देश्य बताइए। तो भोजन पकाने के उद्देश्य निम्नलिखित है, इस प्रकार लिखेंगे। सबसे पहला हमारा उद्देश्य ये होगा कि भोज्य पदार्थों को सुपाच्य बनाना। ठीक है, हम ये इसलिए करते हैं कि अगर हम बिना पकाए हुए भोजन खाएंगे तो हमारा अपच कर देगा, ठीक है, सही तरीके से पाचन नहीं हो पाएगा, पेट में गड़बड़ी हो जाएगी, ठीक है। अगला लिखेंगे कि आहार को अधिकाधिक स्वादिष्ट बनाना, ठीक है, हम जो भी हमारा खाना होता है अगर हम उसको पका करके खाएंगे तो ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। अगला हमारा ये पॉइंट रहेगा कि भोजन को अधिक आकर्षण बनाना, ठीक है, हम ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए भोजन को पकाते हैं, और आहार का संरक्षण भी करना है, ठीक है। तो ये चार पॉइंट रहेंगे, अगर चार पॉइंट लिख दोगे तो आपका दो नंबर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब अगला हमारा ये क्वेश्चन है दोस्तों, समझिएगा कि दवा पिलाते समय किन किन बातों को ध्यान में रखेंगे। तो इसका आंसर क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। इसी तरीके के साथ आप सभी को बोर्ड के पेपर में लिखना है, तो अभी आप अच्छे से अच्छे मार्क्स अचीव कर पाएंगे, ठीक है। तो दवा पिलाते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। सबसे पहला हमारा उद्देश्य ये होना चाहिए कि उपयुक्त मात्रा में दवा पिलाना चाहिए, माने कौन सी दवा कितनी मात्रा में पिलाना चाहिए इस बात को ध्यान में रखना है। साथ में सही समय पर दवा पिलाना चाहिए, ठीक है, सही टाइमिंग का ध्यान में रखना चाहिए, और खाने के बाद या खाने से पहले या दोपहर वाली दवा का ध्यान में रखना चाहिए। ऐसा ये नहीं हो कि खाने के बाद वाली दवा को पहले और पहले वाली दवा को बाद में खिलाओ, ठीक है, गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है। अगला हमारा क्वेश्चन ये है कि तापमान लेते समय दो सावधानियों के बारे में लिखना है, ठीक है, कि हम अगर किसी भी चीज़ का टेम्परेचर सेंस करते हैं किसी भी बॉडी का, तो हम किन किन दो बातों को ध्यान में रखेंगे इस बात को बताना है। तो तापमान लेते समय दो सावधानियां निम्नलिखित है। सबसे पहले थर्मामीटर को मुंह में नहीं लगाना चाहिए, और यदि रोगी को पसीना आ रहा है तो उस समय उसे पोंछकर कुछ देर बाद रुककर ही तापमान मेजर करना चाहिए। इस दो बातों को लिख देंगे, दो नंबर यहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। अब चलो अगला हमारा सेक्शन है लघु उत्तरीय वाला सेक्शन, ठीक है। इस, इसका निर्देश सबसे पहले समझते हैं कि प्रश्न संख्या 27 से लेकर के 31 तक लघुत्तरीय है, इनके उत्तर अधिकतम 50 शब्द में देना है और हर क्वेश्चन 4 नंबर का रहने वाला है। 27 से लेकर के 31 तक के क्वेश्चन को हल करना है, ठीक है। पासबुक एवं चेकबुक में अंतर बताना है कि पासबुक क्या होता है, चेकबुक क्या होता है, दोनों में अंतर बताना है। तो कैसे लिखेंगे कि पासबुक एवं चेकबुक में अंतर निम्नलिखित है। लिखेंगे कि पासबुक का उपयोग खाता में लेन देन का विवरण प्रिंट करने के लिए किया जाता है। सही बात है भाई, पासबुक हमारा इसलिए काम होता है कि अब हमारे खाता में कितना पैसा आया, कितना पैसा गया, इस बात को लेन देन के लिए विवरण का हम प्रिंट करवा सकते हैं और उसका हम डिटेल्स निकलवा सकते हैं, ठीक है। तथा यह एक आईडी के भी काम कर सकता है, जबकि चेकबुक का उपयोग किसी को पैसा देने के लिए ही किया जाता है। या अगर मोटे रकम निकालना हो तो चेकबुक हमारा काम करेगा, जैसे 1 लाख हो गया, 2 लाख हो गया, 5 लाख हो गया या 10 लाख भी हो गया तो हम चेकबुक के माध्यम से निकाल सकते हैं, लेकिन पासबुक के माध्यम से इतना पैसा निकालना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन यह है कि हड्डियों के टूट एवं मोच में होने वाले प्राथमिक उपचार का वर्णन करना है। तो कैसे करेंगे, ध्यान से समझिएगा कि हड्डियों में टूट एवं मोच में होने के बाद सर्वप्रथम टूटी हुई हड्डियों को नहीं हिलाना चाहिए, क्योंकि आसपास की नसें, ऊतकों और रक्त वाहिकाओं को अतिरिक्त नुकसान हो सकता है। सही बात है। यदि कोई खुला घाव है तो उसे आगे के चिकित्सा उपचार के रास्ते में एक साफ कपड़े या पट्टी से ढक देना चाहिए ताकि रक्त स्राव ना हो, बंद हो जाए, ठीक है। चलिए अब अगला हमारा क्वेश्चन ये पूछा गया है कि तंबाकू पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों है, हमें तंबाकू क्यों नहीं पीना चाहिए, इसके बारे में बताना है।
ठीक है, तो क्या लिखेंगे कि तंबाकू पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। क्यों? क्योंकि तंबाकू के सेवन से रक्तचाप अस्थायी रूप से बढ़ता है, यानी रक्तचाप मतलब ब्लड प्रेशर, बीपी हाई हो जाता है या बढ़ जाता है या घट जाता है, ठीक है, जिसके कारण हृदय पर दबाव पड़ता है और हृदय स्पंदन प्रभावित हो जाता है। इसके लगातार सेवन से फेफड़ों में कैंसर भी हो सकता है और हृदय गति रुक रुक जाने की वजह से इंसान मर भी सकता है। इसलिए तंबाकू का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला हमारा ये क्वेश्चन पूछा गया कि प्रतिरोधक क्षमता को समझाइए कि प्रतिरोधक क्षमता क्या होती है भाई, समझते हैं, ठीक है। उससे पहले एक हमारा क्वेश्चन है कि भोजन पकाने की सर्वोत्तम विधि क्या वर्णन करना है, ठीक है। तो इसको हम लिखेंगे भाप के द्वारा हम भोजन को पका सकते हैं। लिखेंगे कि भाप के द्वारा भोजन पकाना पकाने की सबसे बढ़िया विधि मानी जाती है। भाप के द्वारा पकाया गया भोजन स्वादिष्ट एवं स्वास्थ्य हेतु लाभदायक होता है। इस विधि से भोजन के पौष्टिक तत्व बिल्कुल भी नष्ट नहीं होते हैं। इस विधि में भोजन जल्दी पक जाता है क्योंकि प्रेशर कुकर में भाप का दबाव अधिक होता है। जो प्रेशर कुकर होता है हमारा, उसमें प्रेशर क्या होता है, अधिक होता है। और भोजन की सबसे पकाने की सबसे विधि अच्छी विधि भाप के द्वारा पकाना ही सबसे अच्छी विधि मानी जाती है, ठीक है। चलो अगला हमारा क्वेश्चन है प्रतिरोधक क्षमता क्या होता है, इसके बारे में समझाना है। तो लिखेंगे प्रतिरोधक क्षमता, हेडिंग लगाएंगे, इसमें लिखेंगे कि रोग प्रतिरोधक क्षमता विशेष कोशिकाओं और शरीर के दूसरे अंगों का एक नेटवर्क होता है जो शरीर के नुकसान पहुंचाने वाले बैक्टीरिया और वायरस से बचाता है। प्रतिरोधक क्षमता कहलाता है। यह हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में सहायता प्रदान करता है, ठीक है। आगे समझ में ना। चलिए अब अगला हमारा सेक्शन आ गया दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को, ठीक है, जो कि सौ शब्द में देना है और हर एक क्वेश्चन छह नंबर का होने वाला है, ठीक है, हर एक क्वेश्चन छह नंबर का होने वाला है। चलिए अगला हमारा क्वेश्चन ये है कि पारिवारिक आय क्या होता है, इसका मतलब बताना है, इसका अर्थ क्या होता है, पारिवारिक आय का प्रकार एवं विभिन्न स्रोतों का वर्णन करना है, अथवा गृह गणित क्या होता है, इसके महत्व को सविस्तार समझाना है, ठीक है। तो दोनों में से किसी एक को हल करना है, दोनों को हल नहीं करना है, इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। इसमें यह लिखेंगे कि पारिवारिक आय से तात्पर्य परिवार में सभी स्रोतों से आने वाली आय से है, जैसे परिवार के सदस्यों का वेतन हो गया, किराया हो गया, बैंक से प्राप्त होने वाला ब्याज हो गया, वो सारा चीज पारिवारिक इनकम में ही इंक्लूड हो जाएगा, ठीक है। ये दो प्रकार का होता है, एक होता है प्रत्यक्ष है, एक होता है अप्रत्यक्ष है। प्रत्यक्ष है मतलब जो सामने सामने नगद कैसा मिल जाए। कुछ ऐसा भी इनकम होते हैं जो कि आपको दिखाई नहीं देता है लेकिन वो आ रहा है, ठीक है, वो आ रहा है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है। अच्छा, इसका सोर्स भी बताना है, स्रोत लिखना है। तो पारिवारिक आय विभिन्न स्रोतों से प्राप्त हो सकती है, जैसे नौकरी से प्राप्त होने वाला वेतन, मकान या दुकान से प्राप्त होने वाला किराया, या अंशकालीन कक्षाएं चलाना, या बैंकों से प्राप्त होने वाला ब्याज, या शेयर की बिक्री इत्यादि धन पारिवारिक आय के अंतर्गत शामिल हो सकता है। माने इनकम कहाँ से आ रहा है इसके बारे में बताना है, ठीक है। तो कोई अगर नौकरी है तो नौकरी से पैसा मिल सकता है, मकान या दुकान के किराया अगर पे दिए हो तो उससे पैसा मिल सकता है, या अगर हम ट्यूशन वगैरह पढ़ा रहे हैं, कक्षाएं चला रहे हैं, ठीक है, या बैंक से हमारा लोन सॉरी ब्याज मिल रहा है तो वो भी हमारा क्या हो जाएगा, सोर्स ऑफ इनकम हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार का हम लिख सकते हैं, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि घर में सिलाई करने से गृहिणी का, गृहिणी को क्या लाभ होता है, एक गृहिणी के लिए इसका ज्ञान होना क्यों जरूरी है, ये करो नहीं तो ये करो, नाप लेने की सबसे बढ़िया विधि के बारे में बताइए और विस्तार से बताइए। तो दोनों में से किसी एक को हल करना है, ठीक है। हम इसमें ये लिखेंगे कि घर में सिलाई करने से गृहिणी को निम्नलिखित लाभ हो सकता है। धन की बचत हो सकता है, सही बात है। उत्तम सिलाई एवं धागों का प्रयोग हो सकता है। रुचि के अनुसार वस्त्रों का निर्माण कर सकते हैं और जैसा मन करेगा वैसा डिजाइन आप बना सकते हो, ठीक है। और बचे कपड़े का पुनः से हम उपयोग कर सकते हैं, पुराने कपड़ों का पुनः से प्रयोग कर सकते हैं। तो इतने प्रकार का लाभ हो सकता है। और विस्तार से लिखना है ना तो इसका हेडिंग बना करके आराम से दो दो लाइन चार चार लाइन लिख सकते हो, यहाँ से छह नंबर मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब अगला हमारा क्वेश्चन ये पूछा गया जो कि इस वीडियो का सबसे अंतिम नंबर क्वेश्चन है और इस मॉडल पेपर का भी अंतिम नंबर क्वेश्चन है कि रोगी का आहार तैयार करते समय किन किन बातों का ध्यान में रखना आवश्यक होता है, विस्तार से समझाना है, ठीक है। तो आइए विस्तार से समझते हैं भाई कि रोगी को आहार तैयार करते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना जरूरी होता है। क्यों? सबसे पहला चीज कि भोजन सफाई से स्टील या कलई के बर्तनों में बनाना चाहिए, सबसे पहला ध्यान ये होना चाहिए। भोजन इस प्रकार तैयार होना चाहिए कि उसके पौष्टिक तत्व जैसे प्रोटीन हो गया, खनिज लवण और या विटामिन इत्यादि नष्ट ना हो, ठीक है। भोजन डॉक्टर के निर्देशानुसार तैयार होना चाहिए। रोगी के भोजन में चटपटे मसाले कम देना चाहिए। भोजन के साथ सब्जी में नींबू का प्रयोग करना चाहिए ताकि पाचन सही से हो। रोगी को हल्का भोजन देना चाहिए। भोजन को स्वादिष्ट बनाने के लिए काला नमक व काली मिर्च का उपयोग करना चाहिए। रोगी को जो कुछ भी भोजन दे तत्वों से परिपूर्ण होना चाहिए। इतने प्रकार का हमें ध्यान में रखनी चाहिए सावधानियां जो कि आप सभी को तैयार करना है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी, तो एक बार प्यार से इस वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो कैसी लगी इसका फीडबैक कमेंट के माध्यम से देना, ठीक है। अच्छी लगी होगी तो अच्छी बताना, ठीक है। और कहीं पे अगर आपको लग रहा है कि सुझाव है, यहाँ पे सुधार करना चाहिए, तो अपना फीडबैक भी देना, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ऐसा नहीं कि अपने पास रोक लेना है, ठीक है। इस वीडियो को अपने अपने में, अपने दोस्तों में, अपने मित्रों में, अपने रिश्तेदारों में सब जगह शेयर कर देना, ठीक है। और चैनल पर अभी तक नए हो, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। जल्द ही मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।